नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का VK News पर। मैं हूं आपके साथ चेतन पाठक। यूक्रेन और Russia का जो जंग है वो अभी भी जारी है, युद्ध अभी भी जारी है और लगातार इस बीच भारत से कई बार मांग की गई कि किसी तरीके से वो मध्यस्थता करे और इस युद्ध को रुकवाए। ये कई बार जो खबरें हैं वो सामने आई। हालांकि ये खबर भी सामने आई थी कि किस तरीके से विदेश मंत्री ने बताया था कि अपने लोगों को वहां से निकालने के लिए, यूक्रेन से निकालने के लिए और Russia से निकालने के लिए कुछ देर के लिए प्रधानमंत्री मोदी ने हालांकि युद्ध को रुकवा दिया था बात करके। ये बात जयशंकर ने खुद कही थी। लेकिन अब कुछ ऐसी खबर सामने आई है इस युद्ध से जुड़ी हुई और भारत से जुड़ी हुई कि आपको भी ये बात जाननी चाहिए, इसीलिए आज हम आपके सामने हैं। दरअसल खबर यह है कि इस युद्ध के बीच Russia ने अपने दोस्त भारत से कुछ मदद मांगी है। क्या वो कुछ मदद है और किस तरीके से भारत वो मदद जो है वो पहुंचाएगा और क्या वो मदद है, उस पूरी खबर को जानने के लिए क्या कुछ खबर है आज हमारे साथ जुड़े हैं सर शेखर सर, बहुत स्वागत है आपका।
Thank you.
तो सर हमारे को बताएंगे किस तरीके से ये जो Russia ने क्या कुछ डिमांड की है भारत से, क्योंकि बताया जाता है कि पुतिन और प्रधानमंत्री मोदी में काफ़ी गहरी दोस्ती है, कई मौक़ों पर उन्हें देखा गया है साथ। अभी जी ट्वेंटी समिट में भी उन्हें, हालांकि वो नहीं पहुंच पाए थे पुतिन, लेकिन जब विदेश मंत्री उनके पहुंचे तो इस बारे में ज़रूर इस बात की चर्चा की गई होगी। लेकिन अब जो खबर सामने आ रही है कि युद्ध के बीच में भारत से, यानी कि अपने दोस्त से पुतिन ने मदद मांगी है, क्या वो कुछ मदद है सर, किस तरीके की वो मदद मांगी गई है, आप उसके बारे में पहले खबर बता दीजिए, क्या जानकारी।
बिल्कुल चेतन, इस मदद के मायने कई मामले में बढ़ जाते हैं। अगर उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध की बात करेंगे तो भारत और Russia के जो संबंध हैं, तो इस युद्ध में पूरे पूरा विश्व एक तरीके से कहें तो Russia के खिलाफ खड़ा नजर आ रहा है। और इसमें Russia ने अब भारत से कहा है कि उसे करीब पाँच सौ आइटम्स की एक लिस्ट बनाई है। रॉयटर्स के हवाले से ये खबर है। इन पाँच सौ आइटम्स की लिस्ट जो है उसने भारत भेजी है और उसने कहा है कि ये सारे जो चीज़ें हैं ये उसे प्रोवाइड कराई जाएं। Russia जो है इन दोनों बुरी तरीके से घिर गया है। वेस्ट की तरफ से जो बाइडन का पूरा एक लॉबी है, जो नाटो देशों की जो लॉबी है, इस वजह से उसे इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ रही है। और उसने भारत से ये कहा है कि इन पाँच सौ चीज़ों की ज़रूरत हमें है और इनको आप हमें प्रोवाइड कराएं। कौन सी लिस्ट है, कैसे बनाई गई, वो भी बता देता हूँ। जो Russia की मिनिस्ट्री है इंडस्ट्रीज़ की, ministry of industry and textiles, उसने पहले Russia ने उनसे कहा कि आपको क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत है आप हमें बताएं, और उसके बाद जो लिस्ट बनकर आई है उस लिस्ट को भारत को भेजा गया है कि आप बताएं कि हमें ये चीज़ें जो हैं आप प्रोवाइड करा दें। गौर करने वाली बात यह भी है कि ये लिस्ट ऐसे वक्त में भेजी गई है जब पिछले हफ्ते ही जो भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर जो हैं वो मॉस्को से वापस लौटे हैं। तो ये एक बड़ा अपडेट है कि बीच युद्ध में फंसते दिख रहे रूस ने भारत से हेल्प मांगी है।
ठीक है सर, क्या कुछ ये लिस्ट में है? क्योंकि आपने बताया कि 500 आइटम्स की जो बात की गई है वो बता दीजिए हमारे दर्शकों को, क्या कुछ मदद मांगी है?
लिस्ट में काफ़ी काफ़ी सारी चीज़ें मैं पढ़ के बताना चाहूँगा, जिसमें पिस्टन है, ऑयल पंप्स हैं, इग्निशन है, कॉइल्स हैं, बम्पर्स हैं, सीट बेल्ट हैं गाड़ियों के, इंफोटेनमेंट सिस्टम्स हैं, ये हैं। तो जो जो चीज़ें मांगी हैं वो जो हैं कार से रिलेटेड है, जो एयरक्राफ्ट हैं उनसे रिलेटेड हैं, और जो हेलीकॉप्टर्स हैं उनसे उनके जो पार्ट्स होते हैं उनसे रिलेटेड हैं। एयरक्राफ्ट और हेलीकॉप्टर के पार्ट्स की अगर बात करें तो फ्यूल सिस्टम की डिमांड रखी है, कम्युनिकेशन सिस्टम जो है उसकी डिमांड रखी है, फायर एक्सटिंग्विशन सिस्टम जो होता है जो आग बुझाने के लिए इस्तेमाल होता है उसका, इसके अलावा लाइफ जैकेट जो होती हैं उनका, और एविएशन के जो टायर होते हैं यानी कि प्लेन के या हेलीकॉप्टर के जो टायर होते हैं वो टायर भी Russia ने India से मांगे हैं। इसके अलावा जो है कई और चीज़ें हैं जिसमें कि पेपर जो प्रोड्यूस करने के लिए जो जिन रॉ मटेरियल्स की ज़रूरत होती है उनको मांगा है, पेपर के बैग्स हैं वो मांगे गए हैं, कंज्यूमर की पैकेजिंग के लिए जो चीज़ें इस्तेमाल होती हैं उनको, और उसके अलावा जो टेक्सटाइल में जो धागे हो गए या फिर उनको कलर करने के लिए जो डाई होती है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो मांगी हैं रूस ने भारत से।
तो अब ये इतनी सारी चीज़ें मांगने का क्या मायना आप देख सकते हैं? क्योंकि युद्ध के बीच में आ, क्योंकि काफ़ी ये बताया जा रहा था, यूक्रेन की तरफ से भी बात की गई थी कि रूस जो है वो अब युद्ध हारने वाला है, क्योंकि अब लोग उनके खिलाफ विद्रोह कर रहे हैं, क्योंकि युद्ध के ऊपर जो रूस है वो बहुत सारा खर्चा कर चुका है और इसके खिलाफ लोग भी विद्रोह कर रहे हैं। तो अब भारत से ये मदद मांगना और ये लिस्ट पूरी प्रोवाइड करके इसको किस तरीके से देख रहे हैं आप?
देखो, समस्या Russia के सामने सबसे बड़ी ये आ गई कि उसने युद्ध कर तो लिया, लेकिन वेस्ट कंट्रीज़ की तरफ से जो बाइडन हो गया, नाटो देश हो गया, उन तरफ जो सैंक्शन लगाए गए हैं जिसकी वजह से रशियन इकॉनमी जो है वो क्रिपल हो रही है। Russia की जो रोज़मर्रा की ज़रूरत की चीज़ें हैं वो दिक्कत हो रही है क्योंकि लोग वहाँ रह रहे हैं, उनकी जो रोज़ की डिमांड है वो तो उनको चाहिए चाहिए। और कई सारी बड़ी बड़ी कंपनियाँ जो हैं वो Russia छोड़कर निकल गई हैं। जैसे कार के मामले अगर बात करें तो कई कई सारी कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उन्होंने Russia छोड़ दिया है, जिसकी वजह से कार से रिलेटेड चीज़ें जो है वो उनको चाहिए। अब उनको कहाँ से मिले क्योंकि सैंक्शन लगे हुए हैं जिसकी वजह से कोई और उनको एक्सपोर्ट कर नहीं रहा है। प्लेन की अगर बात करें तो जो फाइटर प्लेन्स और दूसरे जो प्लेन्स हैं उनके कई सारे प्लेन्स ऐसे हैं जिनमें विदेशी सामानों का इस्तेमाल होता है, तो उसके लिए भी Russia को इस सैंक्शन का इफेक्ट उसके ऊपर पड़ रहा है। तो इन सब चीज़ों को बैलेंस करने के लिए वो भारत की तरफ देख रहा है, क्योंकि सबसे बड़ी चीज़ ये है कि भारत जो है Russia के साथ में इस युद्ध में खुलकर खड़ा है नहीं खड़ा है, इसे लेकर तटस्थता की नीति तो कही जा रही है, लेकिन भारत ने जो रुख अख्तियार किया वो बेहद ही गौर करने वाला है, क्योंकि ऑयल की बात हो रही लगातार, तो जो Russia पर sanctions लगे, ऑयल उस जब sanctions लगे उसके बाद Russia पर इन sanctions का ज़्यादा असर ना हो, इसके लिए भारत ने एक बहुत ही एक ही या कहें कि अपने रिलेशन को देखते हुए एक शानदार ट्रिक चली है, जिसमें यह है कि Russia से जो ऑयल का इंपोर्ट था उसको बड़ी तादाद में बढ़ा दिया। हालांकि उसमें कीमत का भी रोल है, जिसमें एक मैसेज ये जा रहा है कि भारत को सस्ती कीमतों पर मिल रहा है, लेकिन जो Russia के ऊपर सैंक्शंस का असर हो सकता था उसको काफ़ी हद तक कम करने में भारत ने इसमें सहयोग किया कि वहाँ वहाँ से जो है ऑयल का इम्पोर्ट बढ़ा दिया है। हालांकि जो अब 500 चीज़ों की लिस्ट भेजी है, ये खबर जो है रॉयटर्स के हवाले से है। भारत सरकार की तरफ से इस पर क्या कहा गया है, सूत्रों के हवाले से रॉयटर्स जो बता रहा है वो ये कहा गया है कि भारत जो है वो खुद ये कह रहा है कि ये बहुत ही अनयूजुअल है इस तरह की कोई डिमांड का आना अभी फिलहाल। हालांकि दोनों सरकारों की तरफ से, रूस हो या फिर भारत हो, दोनों सरकारों की तरफ से आधिकारिक तौर पर इस पर भी बयान आना बाकी है। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ ये भी है कि देखना होगा कि किस तरीके से इन चीज़ों को सप्लाई किया जाएगा, क्या भारत इनको सप्लाई करेगा। अगर भारत इनको सप्लाई करेगा तो जो सैंक्शन को लेकर वेस्ट के साथ या नाटो देशों के साथ Russia की परिस्थिति है, क्या भारत की स्थिति भी अमेरिका या नाटो देशों के साथ उलझ सकती है? क्योंकि दोनों देश, यूक्रेन हो और Russia हो, दोनों देश जो हैं वो युद्ध में हैं और युद्ध में अगर आप किसी एक देश की हथियारों से नहीं लेकिन किसी भी तरह से अगर आप मदद करते हैं, क्योंकि सैंक्शन लगे हुए हैं और आप मदद करते हैं, तो क्या ये जो अमेरिका है या बाकी के नाटो देश जो हैं इसको इस तरीके से देखेंगे कि इस युद्ध में भारत जो है वो रूस के साथ खड़ा हो गया है, तो वो मैसेज क्या जाएगा, भारत इन दोनों के बीच में कैसे बैलेंस बनाएगा, ये एक बड़ी बात है। हालांकि भारत इस मामले में खुलकर ये कहता रहा है कि युद्ध जो है वो किसी भी आ, किसी भी समस्या का समाधान नहीं है और बार बार कई मंच पर वो Russia को समझाता भी रहा है और जो यूक्रेन हो गया या बाइडन हो गए, ये लोग लगातार भारत से उम्मीद भी करते रहे कि आप अपने संबंधों का इस्तेमाल करके इस युद्ध को ख़त्म कराने में रोल अदा करें। दिलचस्प ये भी है कि जी ट्वेंटी की जो अध्यक्षता है वो इस साल भारत के पास है, तो जो भी ग्लोबल इश्यूज है, इश्यूज हैं, जो मेजर कंसर्न है, उसमें भारत की भूमिका अहम है, भारत से उम्मीदें ज़्यादा हैं और भारत क्या स्टैंड लेता है उस पर भी नज़र होगी। तो अपने आप में बहुत ही बड़ी बात है कि अगर आप इसको 1971 से कनेक्ट करके देखते हैं, क्योंकि जब भी बात आती है India Russia relations की, तो 1971 में जब हालात बहुत ख़राब हो गए थे अमेरिका के साथ में और जिस तरीके से ईस्ट पाकिस्तान तब कहा जाता था बांग्लादेश को, उस युद्ध के दौरान तो Russia ने जिस तरीके से आपके साथ खड़े होकर आपकी मदद की, उस मदद को देखते हुए भारत के और Russia के संबंध बहुत ही प्रगाढ़ हैं। और आज Russia जो है एक मुश्किल में है, ठीक है, वो लड़ रहा है, जंग लड़ रहा है, यूक्रेन के साथ में लड़ रहा है, उसका सिक्का थोड़ा सा ऊपर है, लेकिन दबाव लगातार बनता जा रहा है, क्योंकि पूरी दुनिया पे जो इकॉनमी पर असर हो रहा हो तो हो ही रहा है, लेकिन सोचिए जो युद्ध के सेंटर में है यानी कि Russia, उस पर इसका कितना असर हो रहा होगा। तो Russia को उम्मीद होगी, क्योंकि भारत से उसके अलग संबंध है, उम्मीद होगी कि कम से कम जो ज़रूरत ज़रूरी चीज़ें हैं, ज़रूरतमंद की चीज़ें हैं, वहाँ पर लोकल लोगों के लिए रिक्वायरमेंट है, चाहे वो कार से रिलेटेड हो गया, हेलीकॉप्टर से रिलेटेड हो गया, एयरक्राफ्ट हो गया, उसके अलावा भी कई सारी बेसिक चीज़ें अगर आप देखेंगे कि आप जो है वो डाई के लिए बोल रहे हैं, इंफोटेनमेंट सिस्टम बोल रहे हैं, तो ये बेसिक चीज़ें Russia चाहेगा कि भारत उसको प्रोवाइड कराए। अब ये किस तरीके से होगा, ये ओपनली होगा या किसी बैक चैनल के जरिए होगा, India का इस पर क्या रिएक्शन होगा, इन सब चीज़ों पर नजर होगी, क्योंकि बहुत ही ट्रिकी सिचुएशन यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए यहाँ पर फैसला लेने के लिए हो गई है, क्योंकि मदद करते हैं तो क्या उसे माना जाएगा कि आपने युद्ध में फंसे हुए किसी एक देश की मदद की।
हम्म हम्म।
इस हिसाब से इस पर नज़र रहेगी कि भारत का क्या रिएक्शन रहेगा।
मदद के बीच में एक खबर ये भी चल रही थी अभी कि किस तरीके से इस युद्ध में यूक्रेन ने भी ये दावा किया था और खबरों के मुताबिक ये अगर बात सामने आई थी कि पुतिन को जान का खतरा है, पुतिन की हत्या की आशंका यहाँ पर जताई जा रही थी। उसके बाद यूक्रेन ने भी बात कही थी और जी ट्वेंटी समिट में पुतिन के ना पहुँचने पर भी ये खबर सामने आई थी। तो क्या उस खबर को इस खबर से जोड़कर देखा जाए कि उन्होंने अब मदद मांगी है उस चीज़ के लिए?
नहीं, दोनों के बीच में कनेक्शन डायरेक्टली तो नहीं होगा। जितने भी वी वी I Ps होते हैं, चाहे पुतिन हो या फिर PM Modi हो, इनकी जान को खतरा तो हमेशा ही रहता है, हमेशा ही रहता है। लेकिन आपको किसी बड़े इवेंट में जाना था, जी ट्वेंटी में जहाँ तमाम देश आ रहे थे, वहाँ पर हो सकता है कि पुतिन को जान को खतरा हो, क्योंकि हमेशा रहता ही है, जितने वी I Ps हैं, वी वी I Ps हैं, हो सकता है उनको नहीं आना होगा और उन्होंने इसको एक एक्सक्यूज़ की तरह यूज़ कर लिया कि भाई मेरी जान को खतरा है, मुझे नहीं जाना। तो कुछ हो सकता है इस तरीके से उन्होंने यूज़ किया हो। लेकिन इन दोनों खबरों का फिलहाल तो कोई कनेक्शन नहीं कि जान को खतरा को लेके। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि Russia जो है अब India से हेल्प चाहता है, क्योंकि जैसे जैसे sanctions की वजह से चीज़ें जो हैं वो आगे बढ़ेंगी, युद्ध जितना आगे खिंचेगा, ज़रूरत की चीज़ें तो लोगों को चाहिए ही होती हैं। तो जो वहाँ की लोकल पब्लिक होगी, जो वहाँ के लोकल लोग होंगे, ठीक है, देशभक्ति भी एक अच्छी चीज़ है और लोगों में होती है, लोग उसके लिए मरने मारने को और जान देने के लिए तैयार रहते हैं, हर तरीके से कॉम्प्रोमाइज़ और कोऑपरेट करने के लिए तैयार रहते हैं। लेकिन जो ज़रूरत की चीज़ें हैं वो तो Russia को चाहिए और कहीं ना कहीं russian गवर्नमेंट के ऊपर आगे जाकर इस पर दबाव बन सकता है। तो Russia यही चाहेगा कि ऑयल के थ्रू तो आप हमें हेल्प कर ही रहे हैं जो भी है इनडायरेक्टली, लेकिन अगर इन सब चीज़ों को भी अगर प्रोवाइड कराएं तो Russia जो है चाहेगा कि भारत हेल्प करे।
ठीक है, बहुत धन्यवाद सर। तो इस तरीके से Russia ने अपने दोस्त भारत से मदद मांगी है और कुछ 500 आइटम की जो लिस्ट है जो मैंने आपको बताया कि किस तरीके से उन्होंने मदद मांगी है इस युद्ध के बीच में। हालांकि अभी भारत का आधिकारिक तौर पर इस पर बयान आना सामने बाकी है कि किस तरीके से भारत मदद करता है या नहीं करता है, क्योंकि भारत हमेशा से इस युद्ध को रुकवाने का प्रयास अपने स्तर पर करता रहा है और मदस्ता करने की बात करता रहा है कि हालांकि वो किसी के समर्थन में नहीं है, लेकिन वो युद्ध के समर्थन में भी नहीं है कि युद्ध भी नहीं होना चाहिए, इसको आगे नहीं बढ़ाना जाना चाहिए, क्योंकि किस तरीके से दुनिया भी इसको खतरे में आ रही है, क्योंकि दुनिया पर भी इसका असर पड़ रहा है, भारत पर भी इस युद्ध का असर पड़ रहा है, चीज़ें महंगी हो रही हैं और तमाम तरह की जो दिक्कतें हैं वो सबको सामने आ ही रही हैं। हालांकि भारत इस युद्ध को रुकवाने के लिए हमेशा ही आगे खड़ा रहा है कि किस तरीके से मदस्ता बनी रहे और युद्ध खत्म हो। अब इस मदद को, क्योंकि Russia अब इस युद्ध के बीच में जो अभी तक यूक्रेन पर हावी पड़ रहा था वो अब मदद के लिए भारत के सामने आया है और भारत से उसने मदद मांगी है, प्रधानमंत्री मोदी से उसने मदद मांगी है। इस पर आप क्या कुछ कहना चाहेंगे, हमें कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताएं और हमारी ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।
VK News राष्ट्र के नाम।